हे गाइस, क्या हाल चाल है यार। इस वाले वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक किताब के बारे में जो आपको पढ़ना चाहिए। Okay, basically guys this video is a book recommendation मेरी ओर से, जो अगर आप लोग पढ़ते हो तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा आपको, और सिर्फ अच्छा ही नहीं लगेगा गाइस, ये आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा खुद को समझने के लिए। ओके, क्योंकि इस बुक के जो ऑथर हैं डैनियल, वो एक ऑस्ट्रेलियन ऑथर हैं गाइस, जो ज़्यादातर जो वर्क होता है उनका वो होता है सेल्फ डिस्कवरीज के ऊपर और सेल्फ बेटरमेंट के ऊपर। ओके, यानी अगर आप इनके किताबों को पढ़ते हो तो आपको ज़्यादातर सेल्फ डिस्कवरीज और सेल्फ बेटरमेंट ही कंटेंट देखने को मिलेंगी। और जितने भी books वो लिखते हैं गाइस, वो लिखते हैं on the basis of their research and their own personal experiences. Book का नाम है who says you can't you can. Okay, देखो यहाँ पर बुक आ रहा होगा कहीं पे, वो देख लेना। और गाइस अगर आप लोगों को ये बुक को पढ़ना है तो आप लोग जा सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, बाकी मेरे बाकी लिंक्स को भी चेक कर लेना। और आगे बढ़ते हैं वीडियो में। ओके, तो गाइस अगर आप लोग चाहते हो एक ऐसी किताब को पढ़ना जो आपको थोड़ा मोटिवेट कर सके, ओके, जो आपको थोड़ा खुद के बारे में बता सके, और यार जो आपको बता सके कि आपके पास there are lot of limitations जो कि केवल आपकी इमेजिनेशन है। समझो इस चीज़ को गाइस, अगर आप एक मिडिल क्लास फैमिली से आते हो ना, तो हम मिडिल क्लास फैमिली में क्या होता है ना, एक चीज़ बहुत ही ज़्यादा कॉमन होता है यार। जैसे सब्जियों में आलू कॉमन होता है ना, वैसे ही मिडिल क्लास फैमिलीज में एक चीज़ बहुत ही ज़्यादा कॉमन होता है, एंड दैट इज लिमिटेशंस। हम मिडिल क्लास फैमिलीज लिमिटेशंस को भर भर के अपने सर के ऊपर लगाते रहते हैं। ओके, बिना इस चीज़ को समझे कि शायद हो सकता है यार कि वो जो लिमिटेशन है वो केवल हमारा एक इमेजिनेशन हो। ओके, जिस इमेजिनेशन को आप तोड़ सकते हो अगर चाहो तो। ओके, तो गाइस ये बुक आपको उन्हीं सारी चीज़ों के बारे में बताएगा, ये आपको बताएगा एनर्जी के बारे में, ये आपको बताएगा असली खुशी के बारे में। Okay guys, if you think that happiness का मतलब होता है आप लैम्बोर्गिनी खरीद लो या फिर आप बुगाटी खरीद लो या फिर आप दुनिया की सबसे महंगी बाइक खरीद करके उस पर 300 के रफ्तार में जा रहे हो, अगर आपको ऐसा लगता है गाइस कि आप उससे प्योर हैप्पीनेस खरीद सकते हो या फिर प्योर हैप्पीनेस का फॉर्म ले सकते हो, तो कहीं ना कहीं यार आप गलत हो। अगर आपको ऐसा लगता है यार कि आपका बैंक अकाउंट बहुत ज़्यादा फिल हो जाएगा तो आपको जो हैप्पीनेस का प्योर फॉर्म है वो मिलेगा, तो आप गलत हो। और गाइस अगर आपको ऐसा लगता है दैट आपका बहुत ही कोई खूबसूरत सा घर बन जाए तो आपको बहुत ही ज़्यादा हैप्पीनेस होगा, तो वो भी एक गलती है। आपको इस चीज़ को समझना चाहिए गाइस कि आप हैप्पीनेस किसी मोटर की दुकान पे, किसी कार की दुकान पे नहीं खरीद सकते हो। हैप्पीनेस कहीं नहीं मिल सकता है guys. This is a very big misunderstanding, या फिर कह लो मिसअंडरस्टैंडिंग में नहीं, मिथ है यार ये चीज़ कि आप हैप्पीनेस कहीं से खोज सकते हो। ओके, क्योंकि यार हैप्पीनेस यार आपको किसी बनिए की दुकान पे या फिर किसी इलेक्ट्रीशियन की दुकान पे या फिर इधर उधर किसी शॉप वगैरह में नहीं मिलने वाली है, किसी शोरूम में जाकर के नहीं मिलने वाली है। हैप्पीनेस होती है आपके अंदर, you can find it, but केवल एक जगह, और वो एक जगह होता है आपका दिल।
ओके, अब दिल का ये मतलब नहीं है यार कि जाकर के एक्सरे वगैरह करा लो, आपको पता है कि हम क्या बोलना चाह रहे हैं। ओके, आप उसे अपने अंदर ही खोज सकते हो। हैप्पीनेस आपके अंदर है, हैप्पीनेस आप में ही है, बस फर्क इतना है कि आप उसे पहचान पाते हो या नहीं। गाइस, इस वाले किताब को आपको पढ़ना चाहिए। अगर आप थक चुके हो अपने फैमिली, अपने फ्रेंड्स, अपने आसपास के लोगों के नेगेटिव थॉट्स को सुन सुनकर, और आप थक चुके हो उन लोगों से ये सुन सुनकर कि आप क्या कर सकते हो और क्या नहीं कर सकते हो। Guys, as being a YouTuber there are lot of people जो हमसे कहते हैं that you can not do this, okay, और आप में वो कैलिबर नहीं है। बहुत सारे लोग हैं इस तरीके के, मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, बहुत सारे सर्कल में लोग हैं। बट द थिंग इज यार कि मेरा ये बहुत ज़्यादा गहरा बिलीव रहता है इस चीज़ के ऊपर दैट एनर्जी आपके पास यार केवल एक ही यूनिट का है। ओके, एनर्जी आपके पास केवल एक ही यूनिट का है। अब आप उस एनर्जी को कितना कहाँ कहाँ पर लगाना चाहते हो यार। गाइस, मेरा बहुत ही ज़्यादा तगड़ा बिलीफ है इस चीज़ के ऊपर दैट एनर्जी लिमिटेड है हमारे अंदर। ओके, आप उसे यार खर्च करो ना, थोड़ा सोच समझ के खर्च करो। ओके, अब ऐसा नहीं हो सकता यार कि आप अपनी उसी एनर्जी का इस्तेमाल कर रहे हो लोगों को शांत कराने के लिए। ओके, अगर कुछ लोग आपको क्रिटिसाइज करें तो आप अगर उन्हें भी शांत करना लगो यार तो क्या ही करना है यार आपका। क्लैप करो यार फिर अपने लिए, क्योंकि अगर आप वो सब काम कर रहे हो ना तो आप केवल अपने पैरों के ऊपर कुल्हाड़ी मार रहे हो। गाइस, आप अपने काम में बिजी रहो, ठीक है। You don't need to tell anyone कितने ज़्यादा आपके अंदर कैलिबर है और आप क्या-क्या कर सकते हो। Okay, try to understand this यार। हम ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे जो आपके फ्रेंड्स या फिर आपके फैमिली के मेंबर होंगे या फिर आपके सर्कल के लोग होंगे वो हर बार आपका बुरा चाहेंगे। गाइस, इंडिया का एक बहुत ही खतरनाक मेंटालिटी है हमारे इंडियंस का, खास करके मिडिल क्लास फैमिली में, दैट आप कुछ बहुत बड़ा करो या ना करो वो मैटर नहीं करता है, लेकिन आप कुछ गलत ना कर दो या फिर आप बर्बाद ना हो जाओ। तो कुछ लोग यार इस चीज़ के लिए भी आपको रोकने का कोशिश करते हैं, लेकिन होते हैं बहुत सारे लोग जो कि केवल ये नहीं चाहते हैं दैट आप कुछ हट के करो। So that is why they are gonna tell you that ये तुमसे नहीं होगा या फिर इस जगह पर तुमको नहीं जाना चाहिए एंड ऑल। बट मेरे हिसाब से गाइस, आप अपने लाइफ का इंचार्ज खुद हो। Try to be very responsible for your life. अगर आप आज से पाँच साल के बाद एक फेलियर की तरह निकलते हो तो आप एक फेलियर हो अपने वजह से। ओके, आप किसी दूसरे पर्सन के ऊपर उंगली ना उठा सको। कम से कम इस चीज के लिए आप आज खुद के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज दो खुद के लाइफ को संभालने का। समझ में आ रहा है? फैसला कम से कम डिसीजंस तो यार खुद से लो यार। अब बहुत सारे लोग यार ऐसा बोलते हैं यार दैट हमारे पेरेंट्स बोलते थे कि हमें ये करना चाहिए। बहुत सारे लोगों का सपना होता है डॉक्टर बनना, पता है क्यों? क्योंकि उसके पेरेंट्स चाहते हैं कि वो डॉक्टर बने या फिर इंजीनियर बनना, क्योंकि उसके पेरेंट्स चाहते हैं कि वो इंजीनियर बने, वो उनका सपना नहीं होता। तो यार जब सपना भी तुम उधार मांग करके ला रहे हो तो कहां से यार तुम अपने सपनों को पूरा करने वाले हो? बेवकूफ हो क्या? अपने आप को बेवकूफ बना रहे हो और कुछ नहीं। ठीक है, तुम केवल समय बर्बाद करने वाले हो।
वेल गाइस, ये वीडियो थोड़ा सा सीरियस होता जा रहा है, ये बस एक book recommendations के जैसा हम बनाना चाह रहे थे, इसमें कोई motivation नहीं झाड़ना था। तो इस वाले वीडियो में हम बस इतना ही कहना चाहते हैं guys that if you are a person जो इंटरेस्टेड हो एक motivational किताब को पढ़ने में, अगर आप एक ऐसे पर्सन हो जो कि स्टार्टअप करना चाहते हो अपना, तो आपको ये पढ़ना चाहिए, because then you gonna know that आपके पास कई सारे लिमिटेशंस केवल इमेजिनेशन है, जिससे कि अगर आप चाहो तो ब्रेक कर सकते हो। ओके, एंड ये आपको खुद को जानने में बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा। तो बस इसी के साथ चलते हैं गाइस, मिलते हैं हमारे अगले वाले वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय। चैनल को सब्सक्राइब करो यार।